हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपका देखने वाले हैं कि Paytm Money या Paytm Stocks में आप Short Selling कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, Short Selling करना यहाँ पे काफ़ी आसान हो जाता है। बाकी अभी आप फ्यूचर एंड ऑप्शंस यहाँ पे ट्रेड नहीं कर सकते और इक्विटी में ही Short Selling आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, जिस भी स्टॉक में आप Short Selling करना चाहते हैं, सबसे पहले आपको वो स्टॉक अपनी वॉच लिस्ट में या डायरेक्ट भी आप वहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। तो पहले आप देख लीजिए एक बार पोजीशंस हमारी ये है, ये क्लोज हो रखी है। तो अभी हम क्या करेंगे, डैशबोर्ड पे आते हैं और अब हम वो स्टॉक ले लेंगे जिसमें हमें Short Selling करनी है। तो देखिए, सबसे ऊपर आपको स्टॉक्स लिखा हुआ मिल रहा है, यहाँ पे सर्च बार है। सर्च बार में हम सर्च कर लेते हैं इन्फो एज। बाकी नीचे आ रहा था तभी मैं सर्च करके आपको दिखा देता हूँ एज। ये देखिए, ये आपका आ गया स्टॉक। स्टॉक पे जस्ट आपको क्लिक करना होगा और अगर आप ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे तो ये जो ऊपर दिख रहा है ना आपको स्टार लगा हुआ, इस पर आप क्लिक कर देंगे तो ये वॉच लिस्ट में भी आ जाता है आपकी। अब देखिए दोस्तों, Short Selling करने के लिए हमको क्लिक करना होगा जस्ट सेल बटन पे। ये देखिए सेल पे, और यहाँ पे ये जो बेसिक जो लेआउट होता है जनरल फॉर्म में आपका इन्वेस्ट आता है, तो आपको इन्वेस्ट पे क्लिक नहीं करना, आपको ट्रेड पे क्लिक करना होगा। ट्रेड पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे क्वांटिटी सेलेक्ट कीजिएगा। तो अभी हम क्वांटिटी वन सेलेक्ट कर देते हैं। और दोस्तों एक और चीज़, यहाँ पे आपको कोई भी इंट्राडे के लिए लीवरेज नहीं मिलती है, कोई भी मार्जिन यहाँ पे नहीं मिलता है। तो जितना आपके पास कैश है आप उतने की ही यहाँ पे ट्रेडिंग कर सकते हैं। क्वांटिटी उसके बाद आप सेलेक्ट करेंगे। कस्टम प्राइस की मार्केट पे आप सेल करना चाहते हैं तो हम कस्टम प्राइस इसको कर देते हैं। चलिए हम मार्केट ही कर देते हैं सो that आप लोगों को जल्दी समझ में आ जाए। इसके बाद सीधा हमको करना होगा स्वाइप टू सेल। दोस्तों याद रखिएगा ट्रेड पे क्लिक करना ज़रूरी होता है, तो हम स्वाइप टू सेल कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, order submitted successfully, your order reference. तो अब आपको जाना होगा किसमें, अपने ऑर्डर सेक्शन में। और ऑर्डर सेक्शन में जैसे आप सक्सेसफुल पे जाके देखेंगे तो ये देखिए हमारा सक्सेसफुल सेलिंग हो चुका है। बाकी आप देख सकते हैं ये हमने जो किया है आपका डायरेक्ट हमारे यहाँ पे ये आ गया है और ये दिखा भी रहा है कि इंट्राडे यहाँ पे लिखा हुआ आपका आ रहा है। कोई हमारे पास में क्वांटिटी नहीं थी जिसको हमने सेल किया हो, ये हमने टोटली सेल किया है जिसको हम शॉर्ट सेल बोलते हैं। शॉर्ट सेल में दोस्तों पहले सेलिंग होती है फिर बाइंग होती है। तो अब आपको जब आपका टारगेट आ जाए यहाँ पे तो आपको इस पर जस्ट क्लिक करना होगा। एग्जिट पे आप लोग क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना प्राइस डाल देंगे। जैसे क्वांटिटी वन, कस्टम प्राइस कर दीजिएगा। जैसे मान लेते हैं हम इसको बाय करेंगे दोबारा से थर्टी सिक्स हंड्रेड लिख देते हैं अपना प्राइस। उसके बाद आप सिंपली स्वाइप टू बाय पे क्लिक करेंगे। ये मैंने स्वाइप किया। अब इसके बाद क्या होगा, आपका ऑर्डर यहाँ पे चला जाएगा और जैसे ही आपका प्राइस थर्टी सिक्स हंड्रेड आता है तो ये आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा और आपको बेनिफिट हो जाएगा जितने का भी आपने बेनिफिट कमाया है, जो भी आपका गैप आएगा। दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप बिगनर हैं और बिगनर आपने स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर रखा है तो बेटर ऑप्शन ये रहेगा कि दिवाली से पहले अपने पैसे को थोड़ा आप कैश में आ जाएं, क्योंकि आपकी जो मार्केट है मे बी वो फॉल कर सकती है, आपको पता भी होगा क्योंकि आपके लॉकडाउन्स लगते जा रहे हैं। तो बी सेफ।